क्या पावर स्टार पवन सिंह का पहला गाना सावन के बोल बम गीत फ्लॉप हो चुके हैं? तो चलिए इस बारे में हम आपको पूरी खबर देते हैं, पक्की खबर देते हैं। और तो और मीडिया में इस तरह जो बातें फैलाई जा रही हैं उसके बारे में भी ये बात कहाँ से उठी, इन सारी चीज़ों को बताते हैं। पहले किसी का गाना अगर चार घंटे में वन मिलियन पहुँचता था तो उसे सुपरहिट करार दिया जाता था, लेकिन अब अब अगर किसी का गाना दो घंटे में वन मिलियन पहुंचता है तो उसे सुपरहिट करार दिया जाता है। आपको बता दें कि शुभ लाभ के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से जब ये गाना रिलीज़ हुआ है तो उस गाने में जो व्यूज़ बनाए हैं वो लोगों को रास नहीं आ रहे हैं। लोगों को लग रहा है कि पवन सिंह का गाना था तो तकरीबन आठ से दस मिलियन व्यूज़ तो एक दिन में होना ही चाहिए था, जिस तरह से खेसारी लाल यादव का गाने का हाल था। आपको ये बता दें कि अगर आप खेसारी लाल यादव के गाने को देखें और पवन सिंह के गाने को देखें तो दोनों में ज़मीन आसमान का अंतर है। पवन सिंह के गाने के लाइक्स भी खेसारी के लाइक के बराबर है, यानी तेरह मिलियन सॉन्ग का लाइक और तीन मिलियन पवन के गाने का लाइक लगभग सेम है, क्योंकि आप ये नहीं कह सकते कि ये गाना फ्लॉप है। जी हाँ, बिल्कुल भी नहीं कह सकते। ये गाने को लोगों ने अपना बहुत प्यार दिया है और इस ये गाना कहीं से भी फ्लॉप नहीं है। ये एक दिन में इतना व्यूज़ आना, वो भी एक नए चैनल से, तो कोई खाने की बात नहीं है। बहुत ही खूबसूरत गाना है। जो लोग इसके खिलाफ षड्यंत्र कर रहे हैं, जो लोग ये कह रहे हैं कि ये फ्लॉप सॉन्ग है, वो अपनी आंखों का चेकअप करवा सकते हैं। आप क्या सोचते हैं इस बारे में? क्योंकि ये एक बहुत बड़ी साजिश है और ये कहा जा रहा है कि ये एक फ्लॉप सॉन्ग है, लेकिन फ्लॉप सॉन्ग कहाँ का? अगर ये सॉन्ग एक दिन में वन मिलियन भी क्रॉस न करता तब आप इसे फ्लॉप कहते। इस गाने ने 24 घंटे में तीन मिलियन व्यूज़ हासिल किए हैं, जो कि ये एक हिट सॉन्ग के तरह आगे बढ़ रहा है। आप ये समझ जाइए, ये सारा खेल इसलिए खेला जा रहा है कि आने वाले समय में पवन के कई बेहतरीन सॉन्ग आने वाले हैं जिसका इफ़ेक्ट उस पर पड़े। आप क्या कहना चाहेंगे हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना।